अस्सलाम viewers, my name Rizwan Cheema, welcome back with another video of Capital Smart City. आज की इस वीडियो में आपको capital smart city में जो होने वाली डेवलपमेंट है उसके हवाले से अपडेट करूंगा। और आज की वीडियो स्पेसिफिकली जो कनेक्टिंग रोड है, जिस ब्रिज का रिसेंटली इफ्तिताह हुआ दो दिन पहले, उस ब्रिज से लेकर टुवर्ड्स 400 फीट रोड, उस रोड पर डेवलपमेंट के स्टेटस के हवाले से बताऊंगा कि ओवरऑल एरियल व्यू में 360 डिग्री में एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँ कि ओवरऑल डेवलपमेंट आज की डेट में कहाँ स्टैंड करती है, Executive Block से लेके टुवर्ड्स 400 फीट रोड। रिसेंटली भी साइट पे तकरीबन पिछले 15 से 20 दिन में साइट में जो डेवलपमेंट की पेस है काफ़ी हद तक स्लो हुई है, क्योंकि बारिशों का सीज़न चल रहा है और मानसून के सीज़न में डेवलपमेंट जो किसी भी जगह पे हो रही होती है, वो गवर्नमेंट प्रोजेक्ट्स हों या प्राइवेट हाउसिंग सोसाइटीज़, वहाँ पे डेवलपमेंट स्लो हो जाती है। तो ये रीज़न है। अभी साइट पे आपको अगर विजिट करते हैं तो बहुत मैसिव चेंजेस नज़र नहीं आएंगे। इन एनी केस फिर भी साइट पर डेवलपमेंट हो रही है, तो उस डेवलपमेंट के हवाले से आपको इस वीडियो में काफ़ी हद तक आइडिया मिल जाएगा। दो मेन जो कनेक्टिविटी रोड है, एक है 400 फीट रोड जो capital smart city का अपना मेन बुलेवर्ड है। 400 फीट रोड से मुराद है कि 18 लेन मेन बुलेवर्ड है, 9 लेन ऑन ईच साइड, और इसके सेंटर में मेट्रो भी सोसाइटी की तरफ से इंस्टॉल की जाएगी। और सेकंड जो कनेक्टिविटी रोड है जो Access Road 1 ब्रिज 1 से होता हुआ ओवरसीज़ प्राइम से आप एंट्रेंस लेते हैं, ओवरसीज़ प्राइम से एंट्रेंस लेके आप Executive 1 ब्रिज पे आते हैं और ब्रिज 1 से जो डायरेक्ट कनेक्टिविटी मिलती है 400 फीट रोड को, जिसका फ़ायदा आने वाले दिनों में जो मेंबर्स हैं स्पेसिफिकली Executive Block के और ओवरसीज़ प्राइम ब्लॉक के, उन मेंबर्स को ज़्यादा होगा। लेट्स से smart city का इंटरचेंज आपने क्रॉस करना है, इंटरचेंज पे जाना है, तो आपका ऑप्शन जो होगा वो ये ब्रिज वाला रास्ता ही होगा जिसका मेन एक्सेस रोड है। इससे आप कनेक्टिविटी लेकर डायरेक्टली ओवरसीज़ सेंट्रल से होते हुए मेन मोटरवे पे जा सकते हैं। तो इस लिहाज से इस रोड की इंपॉर्टेंस काफ़ी ज़्यादा है और ये गोल्फ कोर्स के बिल्कुल साथ एडजस्टेंट है। तो इस वीडियो में आपको मैं ओवरऑल जो गोल्फ कोर्स की डेवलपमेंट है उस हवाले से और बाकी तमाम चीज़ों के हवाले से भी एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा। इस वक्त हम स्क्रीन पर capital smart city का मास्टर प्लान देख सकते हैं और मास्टर प्लान में जो आज की वीडियो बेसिकली वो इस 400 फीट रोड से स्टार्ट होती है, यानी स्टार्टिंग पॉइंट जिस वीडियो का था वो ये वाला पॉइंट था। उसके बाद इनिशियली मैंने वीडियो के फर्स्ट पार्ट में आपको ये वाली साइड की फुटेज दिखाई है सारी कि इस साइड पर डेवलपमेंट का स्टेटस क्या है, और उसके बाद वीडियो में आगे जाके आपको मैं फुटेज सारी दिखाऊंगा वो इस वाली साइड की फुटेज होगी। अभी for the time being Google Earth पे ये सारी इमेजेस अपलोड नहीं हुई तो मैं आपको उस तरह से एग्जैक्ट एक्सप्लेन नहीं कर सकता। ये रोड जो आपको नज़र आ रही है यहाँ बिल्कुल सीधा है, लेकिन एक्चुअल साइड पे जो डेवलपमेंट हुई है वो यहाँ पे कुछ क्रॉस में रोड जा रहा है, तो ये डिफरेंस है कुछ। गूगल अर्थ ने अभी तक इसको अपडेट नहीं किया। पाकिस्तान को लेकर वैसे मैप के सिस्टम में थोड़ा सा जो गूगल है वो भी थोड़ा स्लो है। तो आपको ये ब्रिज नज़र आ रहा है अभी, ये ब्रिज अभी उसी तरह से है एज़ पर आई थिंक ये रिसेंटली अपडेटेड इमेजेस में हो तो ये बिल्कुल मुकम्मल हो गया हो, लेकिन इस वक्त जो लास्ट अपडेटेड इमेजेस हैं वो जुलाई 2021 की हैं, तो अभी जुलाई 2022 में बैठे हैं, तो अगस्त में बल्कि आ गए हैं। तो अभी इस वक्त भी ये जो है इमेजेस अपडेट नहीं हुई। जब ये अपडेट होंगी तो इंशाअल्लाह मैं इस हवाले से भी दोबारा डिटेल वीडियो बना दूंगा। फॉर द टाइमिंग ये रोड आपको जो नज़र आ रहा है इस रोड की मुकम्मल कारपेटिंग हो गई है एंड टू एंड, यानी इस रोड को यहाँ से लेके यहाँ तक मुकम्मल इस रोड के साथ कारपेट करके अटैच कर दिया गया है। एक कलवर्ट जिस तरह की यहाँ पे बनी हुई है, इस तरह एक कलवर्ट है जो यहाँ पे बन रही है इस पॉइंट पे। तो एक इसके अलावा बाकी इस रोड पर कोई होने वाला काम नहीं रहता। तमाम के तमाम कारपेटिंग मौजूद है और तमाम के तमाम जितने काम है डेवलपमेंट के लिहाज से वो तमाम के तमाम काम तमाम के तमाम काम मुकम्मल हो चुके हैं। बात करें अगर हम ओवरसीज़ सेंट्रल की, तो ओवरसीज़ सेंट्रल की आने वाले दिनों में जब ये एक्सेस रोड अभी मुकम्मल ऑपरेशनलाइज होगा, इस साइड पे, इस ब्रिज से बैक साइड पे यहाँ से भी कुछ पार्ट ऐसा है जिसकी डेवलपमेंट अभी नहीं हुई। यानी अगर आप ओवरसीज़ प्राइम में एंटर होते हैं इस पॉइंट से, तो आप इस पॉइंट तक तो बिला किसी रुकावट के जा सकते हैं, क्योंकि यहाँ तक रोड मुकम्मल कारपेटिंग है। इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट तक रोड का जो प्रॉपर लेआउट प्लान है वो बना हुआ है, यानी ब्लॉक एच के सामने half of the block H, H block के हाफ तक, यहाँ से लेकर यहाँ तक मुकम्मल जो रोड का लेआउट प्लान है बना हुआ है, लेकिन वहाँ पे एसफॉल्ट भी नहीं हुआ और कारपेटिंग नहीं हुई, कच्चा रोड बना हुआ है। और उसके बाद फिर यहाँ से आप कच्चे रास्ते से होते हुए, अंदर से होते हुए आप इस रोड की तरफ मूव करते हैं। डायरेक्ट एक्सेस इस पॉइंट से इस पॉइंट तक नहीं है, तो रोड का जो आपको बिल्कुल लेआउट प्लान बिल्कुल सीधा नजर आ रहा है, इसमें ये एक पार्ट मिसिंग है। Maybe there could be a problem in land acquisition, litigation या इस तरह कोई इशू हो, क्योंकि एग्जीक्यूटिव वन के बिल्कुल पास आता है, तो एग्जीक्यूटिव वन में डेफिनेटली लिटिगेशन के इश्यूज अपनी जगह पे कॉन्स्टेंटली स्टैंड करते हैं, उसमें कोई चेंजेस नहीं आए। तो इस पॉइंट से आगे इस पॉइंट तक रोड लैंड बिल्कुल क्लियर थी, तो यहाँ पे डेवलपमेंट मुकम्मल हो गई है। और बाकी जो गोल्फ कोर्स की प्रीमिसेस हैं, गोल्फ कोर्स में आगे आगे जाकर विजिट कर लेंगे आप। इस जगह पे कंस्ट्रक्शन हो रही है मस्जिद की, मस्जिद के साथ बैक साइड पे यहाँ पे मार्केट की कंस्ट्रक्शन हो रही है इस वाले पॉइंट पे, और बाकी इस पॉइंट पे भी आगे एक मस्जिद की कंस्ट्रक्शन शुरू कर रहे हैं। रिसेंट डेज में सोसाइटी की तरफ से एक कॉलेज का आगाज़ किया गया है, एफ एच ई, यहाँ पे एक तो हॉस्पिटल का था, यहाँ पे इस, इस साइड पे कहीं कॉलेज का इफ्तिताह हुआ है। आने वाले दिनों में इंशाल्लाह जब उसकी कंस्ट्रक्शन स्टार्ट होगी तो मैं उसको उस हवाले से भी आपको डिटेल से अपडेट कर दूंगा। Again back to real time footage, और इस वक्त अपनी स्क्रीन पे मेन 400 फीट रोड है और उसके साथ जो लेफ्ट साइड पे कनेक्टिविटी रोड है Access Road One, जिसका मैंने आपको वीडियो में बताया था कि इसका मैप पे थोड़ा सा लेआउट प्लान डिफरेंट है और एक्चुअल साइड पे थोड़ा सा डिफरेंट है, लेकिन अब साइड पे से करेक्शन कर ली गई है। पहले लेफ्ट साइड वाला रोड पर ज़्यादा उस पर उसी रोड को हम समझते थे कि इसी रोड पर दोबारा कारपेटिंग होगी, क्योंकि वहाँ प्रॉपर लेआउट प्लान बना हुआ था। इस रोड को प्रॉपर सीधा करके प्रॉपरली कनेक्टिविटी मिल गई है ब्रिज के साथ, और इस ब्रिज से कनेक्टिविटी के साथ एग्जीक्यूटिव वन का आने वाले दिनों में जब एक्टिविटी वहाँ स्टार्ट होगी, अभी फॉर द टाइम बीइंग पिछले पाँच सालों से जो सबसे लेफ्ट ओवर ब्लॉक है या सबसे लेथार्जिक ब्लॉक है in terms of development, that is executive district one. Executive district two का अभी तक पता ही नहीं है कहाँ पे आएगा। जहाँ तक डेवलपमेंट की बात है तो सबसे जो इस टाइम स्पीडी डेवलपमेंट हो रही है वो हो रही है ओवरसीज़ प्राइम पे। सेकंड नंबर पे जो सबसे स्पीडी डेवलपमेंट हो रही है वो हो रही है overseas central, and to be specific in overseas central sector A, sector B, sector C के परली तरफ जो रोड है जिसका नाम है वन एटी फीट रोड, जिसके ऊपर आठ मरला और चार मरला कमर्शियल है, उस रोड की मुकम्मल कारपेटिंग भी हो गई है। तो सबसे स्पीडी डेवलपमेंट उस साइड पर सेंट्रल में हो रही है। बल्कि इनफैक्ट सेंट्रल को फर्स्ट पे रख लें, सेकंड पे आप ओवरसीज़ प्राइम को रख लें, थर्ड पे आप ओवरसीज़ ईस्ट को रख लें, इन तीन तीन डिस्ट्रिक्ट में इस वक्त डेवलपमेंट जो है वो अपनी फुल पेस पे हो रही है। यहाँ तक कि सेंट्रल के साथ परली तरफ जो सेंट्रल में थोड़े गैप के बाद बाकी जो न्यू मैप लॉन्च किया गया है ओवरसीज़ हार्मनी पार्क ब्लॉक का ओवरसीज़ सेंट्रल में, उस साइड पे भी डेवलप पहले लेवलिंग का काम हुआ था, अब प्रॉपरली वहाँ पे स्ट्रीट्स का लेआउट प्लान जो ड्रॉ करना शुरू कर दिया गया। आने वाले दिनों में इंशाल्लाह मैं ट्राई करूँगा कि उसकी वीडियो भी as soon as possible voice over के साथ पोस्ट कर दूँ, ताकि तमाम मेंबर्स जिन्होंने ऑलरेडी capital smart city में इन्वेस्टमेंट कर रखी है उनको अपनी इन्वेस्टमेंट पे प्रॉपर फॉलोअप मिल सके। अभी जो फुटेज आप देख रहे हैं, लेफ्ट साइड पे गोल्फ कोर्स है, सेंटर में Access Road One है और राइट साइड पे Executive Block है। इसी Executive Block में अभी प्रॉपरली एक कॉलेज का इफ्तिताह हुआ है recently by the chairman of H L group Zahid Rafiq साहब। उन्होंने इसका इफ्तिताह किया। तो इसके साथ साथ इस ब्रिज की कनेक्टिविटी के साथ इस ब्रिज को भी ओपन कर दिया है और इस ब्रिज से होते हुए आप डायरेक्टली अब चक्री रोड पर एक्सेस ले सकते हैं। पहले कोई भी इंडिविजुअल अगर smart city का विजिट करता था उसके पास कोई ऑप्शन नहीं था सिवाय ओवरसीज़ वन ब्लॉक के जाने के, ओवरसीज़ ईस्ट ब्लॉक। तो ओवरसीज़ ईस्ट ब्लॉक की इसलिए मार्केट में जो डिमांड थी वो कंपैरिजन टू Executive Block ज़्यादा थी। अब चूंकि डायरेक्ट एक्सेस बन गया है ओवरसीज़ Executive वन का फ्रॉम ओवरसीज़ प्राइम, तो अभी आने वाले दिनों में आप देखेंगे कि एग्जीक्यूटिव की रीसेल मार्केट में भी काफ़ी हद तक इंप्रूवमेंट आएंगी और इसमें इंप्रूवमेंट के साथ साथ एग्जीक्यूटिव के जो मेंबर्स हैं जो अभी तक सबसे ज़्यादा लेफ्ट ओवर फील करते हैं क्योंकि उनकी इन्वेस्टमेंट काफ़ी लंबे टाइम से स्टक है, तो जब वो इन्वेस्टमेंट में उनको फॉलोअप अच्छे रिटर्न्स मिलेंगे तो डेफिनेटली वो भी खुश हो जाएंगे कि यार उनकी इन्वेस्टमेंट का उनको रिजल्ट मिल गया है। अभी फॉर द टाइम बीइंग सबसे जो लेफ्ट ओवर ब्लॉक है काउंट होता है आज की डेट में, that is executive district one. Overseas prime भी बहुत अच्छा जा रहा है क्योंकि ओवरसीज़ प्राइम में साढ़े तीन साल का प्लान ऑफर किया गया था, साढ़े तीन साल भी नहीं पौने चार साल, बुकिंग एक महीने बाद कंफर्मेशन और उसके बाद फोर्टीन क्वार्टरली इंस्टॉलमेंट प्लान। तकरीबन पौने चार साल के प्लान में अभी भी लोगों के पास तकरीबन दो दो साल का टाइम रहता है इंस्टॉलमेंट्स को पे ऑफ करने का। फिर भी उनके प्लॉट्स का, मोस्टली प्लॉट्स का जो पोजीशन है वो रेडी हो चुका है। तकरीबन अराउंड सेवेंटी सेवेंटी फाइव परसेंट ब्लॉक जो है ओवरसीज़ प्राइम मुकम्मल हो चुका है क्योंकि वहाँ पर डेवलपमेंट की पेस जो है, चूँकि चक्री रोड पर सारा फ्रंट बनता है उसका, तो जिस भी इंडिविजुअल ने जब तक मोटरवे से इंटरचेंज का आगाज़ नहीं होता, जो भी नियर फ्यूचर में नज़र नहीं आ रहा, तो उस तब तक लोगों ने तमाम मेंबर्स जो भी capital smart city विजिट करेंगे उन्होंने डेफिनेटली इस चक्री रोड वाले साइड को यूज़ करना है, एक्सेस को यूज़ करना है। तो कैपिटल स्मार्ट ने चक्री रोड वाली साइड पर काफ़ी ज़्यादा फोकस करके दोनों साइड की डेवलपमेंट को बहुत ही अच्छे तरीके से कवर कर लिया ताकि तमाम मेंबर्स जो smart city को विजिट करें तो उनको एक डिफरेंस फील हो साइड पे। पहले सिर्फ Access Road One जो टू कंप्लीट था, Access Road टू ब्रिज जिसकी four hundred fifty running feet length थी, तो उस ब्रिज के साथ इस ब्रिज की जो लेंथ है थ्री हंड्रेड थर्टी फीट है, तकरीबन सवा तीन सौ फुट लेंथ है इसकी, और इसकी विड्थ है एक सौ अस्सी फुट और दूसरे ब्रिज की विड्थ थी साढ़े चार सौ फुट और उसकी विड्थ थी लेंथ थी चार सौ साढ़े चार सौ फुट और विड्थ थी वन ट्वेंटी फीट। तो ये उन दोनों में ब्रिजेस में फ़र्क आ जाएगा। तीसरा एक ब्रिज बन रहा है जो ओवरसीज़ प्राइम से होता हुआ गोल्फ कोर्स के राइट साइड और ओवरसीज़ ईस्ट के लेफ्ट साइड पे आएगा। तो जब वो मुकम्मल होगा उस पर कंस्ट्रक्शन ज़्यादा स्पीड पकड़ेगी, तो इंशाल्लाह मैं आने वाले दिनों में ट्राई करूँगा। इस सेशन में मैं तो उसकी वीडियोज़ रिकॉर्ड नहीं की, लेकिन आने वाले दिनों में इंशाल्लाह मैं ट्राई करूँगा कि उसकी तमाम वीडियोज़ बना के आपको तमाम मेंबर्स जिन्होंने capital smart city इन्वेस्टमेंट कर रखी है उस पर उनको प्रॉपर फॉलोअप मिल सके कि इस वक्त उनकी इन्वेस्टमेंट कहाँ स्टैंड करती है। So this was it from today. अगर आपको capital smart city में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पे अवेलेबल है, आप मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। इसके अलावा हमारी वेबसाइट विजिट करना मत भूलें, W W W dot Makaan solutions dot com. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।